तो नहीं करते।
तो सबसे पहले आज के Current Affairs से शुरू करते हैं। आज के Current Affairs, एक मिनट, एक मिनट, सारे जा रहे हैं। हाँ जी, आज के Current Affairs 14th May 2021 के सबसे पहला Current Affair है overseas citizens of India, OCI। देखो ये नाम में कभी कंफ्यूज मत होना। ओवरसीज सिटीजन्स ऑफ इंडिया सुनने में ऐसा लगता है कि जैसे इंडिया के अपने सिटीजन्स हैं। एक चीज इंडिया ने अपने कॉन्स्टिट्यूशन में बहुत क्लियर कर दी है, आपके कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर लिखा हुआ है, मतलब इनडायरेक्टली उससे कंक्लूड हो, कंक्लूड होता है कि इंडिया सिर्फ सिंगल सिटीजनशिप अलाउ करता है। कई कंट्रीज में ना एक प्रिंसिपल होता है कि तुम एक ही टाइम पे मल्टीपल कंट्रीज के मेंबर मतलब सिटीजन हो सकते हो, जैसे स्विट्जरलैंड के और उसके साथ में यूएसए के, तो तुम्हारे पास उसे कहते हैं डुअल सिटीजनशिप। तो कुछ कंट्रीज आपकी डुअल सिटीजनशिप अलाउ करती हैं जहां पे आप दोनों कंट्रीज के मेंबर्स एक साथ हो सकते हो। पर दूसरी साइड पे इंडिया का जो कंसेप्ट है ना, वो और भी देश ऐसे हैं जैसे जापान जैसे, वो सिर्फ सिंगल सिटीजनशिप अलाउ करते हैं। सिंगल सिटीजनशिप का मतलब है या तो तुम हमारे सिटीजन हो सकते हो या किसी और के, तुम दोनों के सिटीजन एक ही टाइम पे नहीं हो सकते। ठीक है, तो आपका overseas citizens of India basically होता क्या है, अब जो लोग इंडिया को छोड़ के चले गए हैं, मतलब जो लोग इंडिया को क्विट कर गए हैं, अब उन्होंने कहीं और की बाहर जाके, मतलब होता क्या है जब पर्सन कोई बाहर जाता है साथ की साथ सिटीजनशिप नहीं मिलती। पहले आपने सुना होगा ग्रीन कार्ड मिल गया, ग्रीन कार्ड एक तरह से मतलब होता है कि वहां पे रहने की परमिशन मिल गई, ठीक है, तो आपको रेजिडेंसी मिल जाती है। उसके बाद क्या होता है कि वहां पे 10-12 साल बिताने के बाद जाके सिटीजनशिप मिलती है। तो जब सिटीजनशिप मिलती है ना, हमेशा उनका जो पासपोर्ट होता है तब जाके उनका चेंज होता है। नहीं तो जब वो कहते हैं कि उन्हें ग्रीन कार्ड मिल गया है, एक्चुअली ग्रीन कार्ड में वो अभी भी इंडियन सिटीजन ही होते हैं, इंडियन पासपोर्ट ही होता है उनके पास, उन्हें बस उस कंट्री में अब रहने की परमिशन मिल गई है। तो अब हुआ क्या है कि हमने, मतलब ये जो इंडियन सिटीजनशिप ये सारा कंसेप्ट था, बताना क्या चाहता था मैं कि जब वो दूसरे कंट्री के सिटीजन बन जाएंगे, उस कंट्री का उन्हें पासपोर्ट मिल जाएगा, तो उनका इंडिया से किसी भी टाइप का कोई लिंक खत्म हो जाएगा। पर अब खुद सोचो, इंडिया गरीब कंट्री है, हमें डॉलर्स चाहिए, तो हम क्या, हमने क्या किया, लॉन्ग टर्म में एक स्कीम बनाई जिसे हमने नाम दिया है ओवरसीज सिटीजन्स ऑफ इंडिया। इसमें करते क्या है, हम ना सिटीजन्स को एक अलग से मेंबरशिप कार्ड जैसे है ना, मेंबरशिप कार्ड जैसी चीज दे देते हैं। कोई भी पर्सन जो इंडियन ओरिजिन का था, वो या उसके पेरेंट्स या उसके grand parents Indian origin, Indian origin का मतलब है वो खुद या उसके पेरेंट्स या उसके ग्रैंड पेरेंट्स इंडिया में अगर बॉर्न और ब्रॉटअप थे, तो हम उन्हें एक प्रिविलेज देते हैं कि तुम इंडिया के ओसीआई मेंबर बन सकते हो। सबको नहीं मिलती है, अप्लाई करना पड़ता है। जो भी ओसीआई का मेंबर अप्लाई करेगा उसके बाद उसे बहुत सारे ऐसी फैसिलिटीज मिल जाती हैं जैसे जो सिटीजन ऑफ इंडिया को मिल रही है, वैसे की फैसिलिटीज उन्हें मिल जाती हैं। ठीक है, जैसे कि वो इंडिया के अंदर होता क्या है, नहीं तो तुम्हें हर बारी वीजा लेके इंडिया आना पड़ेगा, तुम्हें कोई वीजा लेने की जरूरत नहीं है, तुम बार बार इंडिया आ सकते हो। तुम इंडिया के अंदर कोई भी नॉन एग्रीकल्चरल प्रॉपर्टी खरीदना चाहो तुम वो प्रॉपर्टी खरीद सकते हो। ठीक है, ऐसी सारी चीजें, ऐसी सारी एक्टिविटी, मतलब सिर्फ एग्रीकल्चरल लैंड नहीं खरीद सकते, बाकी कमर्शियल रेजिडेंशियल लैंड खरीद सकते हैं। मतलब वो सारे काम जो आम इंडिया का सिटीजन कर सकता है वही कर सकते हैं वो भी। बस एक फर्क रह जाएगा कि जो तुम्हें वोटिंग का राइट मिलता है ना, उन्हें वोट डालने का राइट नहीं मिलता। ना वो वोट डाल सकते हैं, ना वो खुद किसी इलेक्शन में खड़े हो सकते हैं। बाकी उन्हें सारे वही राइट्स मिलते हैं जो एज अ सिटीजन तुम्हें मिल रहे हैं। ठीक है, तो बाकी की सारी चीज ऑलमोस्ट सेम मिलती है। ठीक है, पर अभी रिसेंटली क्या हुआ है, आपकी 4 मार्च को हुआ था, आपकी फॉरेन मिनिस्ट्री ने ना आपकी बहुत सारी रिस्ट्रिक्शंस चेंज, मतलब ओसीआई के कार्ड पे बहुत सारी रिस्ट्रिक्शंस लगा दी हैं। जैसे कि सबसे पहली रिस्ट्रिक्शन है जो आपके एनआरआईज है। ठीक है, एनआरआई, अच्छा एनआरआई में और ओसीआई में फर्क क्या होता है? देखो ये जो चीज मैंने तुम्हें अभी ऊपर समझाई थी ना, इसी से समझा देता हूँ। एक मिनट रुको, थोड़ी जगह क्लियर करने तो मुझे, यहीं पे फिर मैं समझाता हूँ। एनआरआई का मतलब होता है नॉन रेजिडेंट इंडियन, यानी कि वो अभी भी इंडिया का ही सिटीजन है, बस वो इंडिया में नॉन रेजिडेंट है, यानी कि वो इंडिया में रह नहीं रहा। तो कैसे मेजर करेंगे कि वो इंडिया में रह रहा है या नहीं रह रहा, क्योंकि कई लोग ऐसे भी होते हैं जो इंडिया में आते जाते रहते हैं। कोई भी इंडिया का सिटीजन जो इंडिया से 180 डेज प्लस साल में 180 डेज प्लस अब्रॉड रहता है, वो एलिजिबल होता है एनआरआई के स्टेटस के लिए। कोई भी पर्सन जो 180 डेज प्लस इंडिया में, मतलब इंडिया से बाहर रहता है, उसे एनआरआई का स्टेटस मिल जाता है। जो 180 डेज से ज्यादा इंडिया में रहेगा वो रेजिडेंशियल इंडियन में होता है। मतलब जैसे तुम और मैं हैं, हम सारा टाइम इंडिया में ही होते हैं, तो हम एक रेजिडेंशियल इंडियन है, ठीक है। पर अगर तुम 180 डेज से ज्यादा बाहर बिताने लग जाओगे, कोई भी कारण हो, तो वो एनआरआई बन जाते हैं। जब तक तुम्हारे पास, अब इन्हीं एनआरआई वो इन्हें ही बाद में, मतलब लेट्स सपोज इन्हें कहीं पे रेजिडेंट मिल जाता है, वही मैंने आपको बताया, उन्हें ग्रीन कार्ड मिल जाता है, तो ये बाहर ही रहने लगे। 180 दिन से तो ज्यादा ही है, मतलब पूरा साल भी बाहर रहे तो 180 दिन से तो ज्यादा ही है। उसके बाद फाइनली जाके जब ये दूसरी कंट्री की सिटीजनशिप ले पाते हैं, तब जाके ये हमारी सिटीजनशिप छोड़ते हैं, तब जाके मतलब ये सारा आ, इंडिया की सिटीजनशिप इनकी खत्म होती है, तो उससे पासपोर्ट चेंज हो जाता है, उससे कुछ होता है। अब यहाँ पे हुआ क्या, मार्च फोर्थ को जो Current Affairs बने आपके आपके ना ओसीआई के पहले जो लोग थे, इन्हें बोला जाता था कि आप इंडिया के अंदर इनके बच्चे किसी भी एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन में एडमिशन लेना चाहते हैं, इन्हें इंडियन स्टूडेंट्स के बराबर ट्रीट किया जाएगा, ठीक है, वही फीस स्ट्रक्चर होगा, वही सब कुछ होगा। पर ऑब्वियसली इनके पेरेंट्स डॉलर्स में कमा रहे हैं, ये खुद बाहर रह रहे हैं, तो इंडिया की सीट्स और ये सारी परसेंटेज बचा के रखने के लिए हम गवर्नमेंट ने क्या किया है, गवर्नमेंट ने अब ओसीआई कार्ड होल्डर्स को एनआरआई कोटे में ही डाला है। आपने देखा होगा कई सारे, जब आपने भी किसी कॉलेज है उसमें एडमिशन ली होगी, एक कोटा होता है एनआरआई कोटा, वो ऐसे लोगों के लिए होता है जो बाहर स्टे कर रहे हैं, ठीक है। तो उनकी फी भी अगर देखी होगी बहुत ज्यादा होती है। लेट्स सपोज अगर आपकी कॉलेज की फी पचास हजार है, मतलब रफ एक एस्टिमेट लगाते हैं, तो आपकी पचास हजार है, एनआरआई कोटे में क्या होता है वही ढाई लाख हो गई, ठीक है। तो वो बहुत ज्यादा एक्सपेंसिव होती है उनके लिए। पर अब पहले ओसीआई कार्ड वाले क्या करते थे, ओसीआई कार्ड वालों को आईआईटीज जैसों में भी एडमिशन मिल जाती थी, इंडियन सिटीजन के तौर पे, प्रिविलेज के तौर पे मिल जाती थी। अब उन्हें ओसीआई के तौर पे मिलेगी। प्लस सरकार ने कुछ प्रोफेशंस को ना इंडिया में थोड़ा रोकने का, मतलब कंट्रोल करने का, रोकने का नहीं, कंट्रोल करने का फैसला किया है। तो उन्होंने बोला है, मतलब इंडिया के अंदर अगर कोई doctor, dentist, nurse, pharmacist, advocate, artist, sorry architect, artist कह दिया था, आर्किटेक्ट, चार्टर्ड अकाउंटेंट, ये काम करना चाहता है, उसे इंडिया में परमिशन लेने की जरूरत नहीं। पहले क्या था, किसी भी ओसीआई पर्सन को इंडिया के अंदर कोई भी बिजनेस करना है, कोई भी प्रोफेशन करना है, कोई भी जॉब करनी है, सरकार से कोई परमिशन लेने की जरूरत नहीं होती थी। पर अब जैसे कि जर्नलिज्म के काम हो गए, इंजीनियर्स के काम हो गए, रिसर्चर्स के काम हो गए, इसके लिए उन्हें इन्फॉर्म करना पड़ेगा सरकार को कि वो क्या कर रहे हैं इंडिया में, ठीक है। तो एक तरह से सरकार उनके ऊपर चेक रख रही है। ऑब्वियसली इन चीजों के साथ सरकार का क्रिटिसिज्म भी बाहर जाता है, तो सरकार एक तरह से इनके ऊपर चेक रखना चाहती है कि ये इंडिया में कर क्या रहे हैं, ठीक है।
याद भी नहीं, जो इंडियन फॉरेन सर्विसेज, जिस जिस सर्विस के लिए आप भी एलिजिबल हो, अगर UPSC का आप पेपर देते हो, आप इंडियन फॉरेन सर्विसेज भी ऑप्ट कर सकते हो, उन्हें एनआरआई स्टेटस नहीं मिलता बिकॉज वो इंडिया की ड्यूटी पे बाहर पोस्टेड है। जो लोग किसी और, मतलब अगर तुम ऑफिशियल वर्क पे नहीं हो, मतलब अगर तुम्हें गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने नहीं भेजा, तुम खुद गए हुए हो, ठीक है, या किसी प्राइवेट कंपनी ने भेजा, तब जाके एनआरआई स्टेटस हो जाता है, ठीक है, तो बाकी कामों पे नहीं होता। तो यही सारी चीजें यहाँ पे। इसके बाद इसके अलग से ओसीआई कार्ड वालों को अब जैसे स्पेशल परमिशन या परमिट भी लेना पड़ेगा अगर वो इंडिया में कोई भी रिसर्च करना चाहते हैं, किसी मिशनरी या तबलीगी आ, काम के लिए, मतलब कोई भी रिलीजियस उस टूरिंग पे भी इंडिया आना चाहते हैं, माउंटेनियरिंग करना चाहते हैं इंडिया में, जर्नलिज्म करना चाहते हैं, या इंटर्नशिप करना चाहते हैं फॉरेन डिप्लोमेटिक मिशन में। इंडिया के अंदर किसी कंपनी में इंटर्नशिप नहीं, अगर तुम किसी एम्बेसी में इंटर्नशिप करने के लिए तुम इंडिया आए हो तो तुम बताओगे कि तुम आए हो, ठीक है। तो इसके लिए सरकार, तो बहुत सारे रिस्ट्रिक्शंस हैं, तो इसके लिए उसी प्रोटेस्ट कर रहे हैं कि क्यों हमारे ऊपर ये इतनी रिस्ट्रिक्शंस लगा रहे हैं, पर जो है सो है, क्या कर सकते हैं। क्लियर है? तो ये सारे जो मैंने अभी आपको चीजें बताई वही सारी चीजें लिखी हैं कि कोई डुअल सिटीजनशिप नहीं होता, is a form of permanent residency available to the people of India, बस इसमें रेजिडेंसी मिलती है, सिटीजनशिप नहीं मिलती। Does not grant the right to vote, ना तुम पब्लिक ऑफिस होल्ड कर सकते हो। ये ओसीआई कार्ड्स की ये जितनी भी कंडीशंस हैं ये आपको याद करनी है, ये डायरेक्टली पेपर में एज इट इज आ जाती होती हैं, ठीक है। कौन से लोग ओसीआई कार्ड अप्लाई कर सकते हैं? देखो, जो सिटीजन ऑफ इंडिया थे जब इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशन लागू हुआ, या at any time thereafter, या उसके बाद कभी भी, यानी कि 26 जनवरी 1950 जब हमारा कॉन्स्टिट्यूशन लागू हुआ। हमारा कॉन्स्टिट्यूशन, हमारी इंडिपेंडेंस कब आई थी, सबसे पहले उसकी बात करते हैं। हमारी इंडिपेंडेंस सबसे पहले, हमारी इंडिपेंडेंस कब हुई थी?
Fifteenth August sir 1947.
15 अगस्त 1947। हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बनके तैयार कब हुआ था? हमने अडॉप्ट कब किया है कॉन्स्टिट्यूशन?
26 November 1949.
Nineteen fifty फिफ्टी नहीं है।
नहीं नहीं, 49 है, क्योंकि 50 में तो अप्लाई कर दिया, ठीक है।
1949.
इम्प्लीमेंटेड, देखो यहाँ पे दो महीने का गैप, इम्प्लीमेंट किया इसे 26 जैन 1950 को। ये दो अलग अलग डेट्स हैं, इसीलिए 26 नवंबर को हर साल आपके ना वो मनाया जाता है कॉन्स्टिट्यूशनल डे, ठीक है। हर साल कॉन्स्टिट्यूशनल डे मनाया जाता है आपके 26 नवंबर को। तो कोई भी पर्सन जो 26 जनवरी को इंडिया में था, इंडिया का सिटीजन था या उसके बाद कभी बना, वो एलिजिबल है, ठीक है। मतलब उसके बाद उसने कभी छोड़ दी होगी, मतलब पहले वो इंडिया का सिटीजन इसके बाद रहा है, ठीक है। कोई भी ऐसी टेरिटरी को बिलोंग करता है जो इंडिया ने ऑक्यूपाई की है 15 अगस्त के बाद, कोई भी ऐसा पर्सन जो इंडिया का सिटीजन बनने के लिए एलिजिबल था 26 जनवरी को, ठीक है, तो ग्रैंड चाइल्ड है या ग्रेट ग्रैंड चाइल्ड है इंडिया के किसी सिटीजन का, तो इवन ग्रेट ग्रैंड फादर अगर किसी के या मदर किसी के इंडियन रहे होंगे, उन्हें यहाँ पे ऐसे मिल जाएगा। क्लियर है? मतलब उन्हें इंडिया में अप्लाई करने का मौका मिल जाएगा ओसीआई को। तो इस तरीके से हमने सारा काम होगा। क्लियर है? अब नेक्स्ट इज इन्हें रिवोक, हटाया कैसे जा सकता है, रिवोक कैसे किया जा सकता है ओसीआई कार्ड की मेंबरशिप को। देखो रिवोक करने का मतलब होता है कि छीन लेना किसी से। अब तुम किस ग्राउंड पे किसी से छीन सकते हो ओसीआई कार्ड की ना, ये जो छीनने की प्रोसेस है, ये 2019 में ना सरकार ने ये भी बहुत स्ट्रिक्ट बना दी थी। इवन छोटे से किसी क्राइम के लिए तुम्हारा ओसीआई कार्ड कैंसिल हो सकता है। जैसे कि अगर इंडिया के अंदर लेट्स सपोज रॉन्ग पार्किंग की अगर चलान ही हो गया, मतलब ट्रैफिक वायलेशन का चलान ही हो गया, ठीक है, तो हाँ कोई छोटा मोटा चलान भी हुआ तब भी ओसीआई कार्ड कैंसिल किया जा सकता है, ठीक है, क्लियर है। तो इसके बाद अगली जो चीज है, overseas citizens of India allows a holder, India में क्या अलाउ किया जाता है, मल्टीपल एंट्रीज वो सब कुछ, तो यही क्या नहीं अलाउ किया जाता, जो सब कुछ मैंने तुम्हें बताया था वही सेम चीज है।
Next is National Human Rights Commission. तो बेसिकली आपने आजकल अखबार में ये इशू या न्यूज़ में इशू सुना होगा कि आपके गंगा में, पहले थोड़े दिन पहले भी मैंने Current Affairs में बताया था कि आपके गंगा में बहुत सारी बॉडीज फ्लोट करती हुई पाई गई हैं। अब तो कल जैसे 72 पाई गई थी, मतलब रोज ही कोई ना कोई काउंट होता है, क्योंकि बहुत ज़्यादा लोगों के पास, क्योंकि क्रीमेशन पे पैसे खर्च होते हैं, इतनी ज़्यादा डेथ्स हो रही हैं यूपी और बिहार में कि लोगों के पास पैसे नहीं हैं उन्हें करने के, तो लोग क्रिमेशन की जगह उन्हें नदियों में बहाने लग गए हैं। तो इसके कारण बहुत ज़्यादा सरकारों का वहाँ पे उत्तर प्रदेश और बिहार की गवर्नमेंट से क्रिटिसिज्म हो रहा है कि ऐसे कैसे इतनी बॉडीज गंगा में आ रही हैं। तो वही चीज़ के लिए जो नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन है उसने उत्तर प्रदेश और बिहार की गवर्नमेंट से ये सवाल किया है कि इतनी बॉडीज क्या किया जाए इसे रोकने के लिए, क्योंकि गंगा के अंदर कोविड पॉजिटिव बॉडीज का मतलब है कि गंगा के पानी के अंदर कोविड वायरस का होना, ठीक है, तो इसे रोकना बहुत जरूरी है। तो आपकी नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन जो बॉडी है ये एक स्टैट्यूटरी बॉडी है। स्टैट्यूटरी का क्या मतलब होता है?
Sir by an act बनी है।
Sir act के थ्रू
बिल्कुल, ये किसी पार्लियामेंट के एक्ट के थ्रू आई है। किस एक्ट के थ्रू आई है? Protection of human rights act 1993। Originally से बनाया ऑर्डिनेंस के थ्रू गया था। ऑर्डिनेंस क्या होता है?
सर प्रेसिडेंट के साइन से बनी थी।
प्रेसिडेंट sir.
आर्टिकल कौन सा लगता है ऑर्डिनेंस के लिए?
One two three sir.
One two one.
One two three.
1 2 3, ठीक है। इसे याद करने का यही तरीका है कि जितनी आसानी से ये बन जाएगा, कितनी आसानी से कानून बना सकता है प्रेसिडेंट, लाइक 1 2 3, ठीक है, चुटकी मारी 1 2 3 कानून बन गया इतनी आसानी से। तो इसलिए आर्टिकल 1 2 3 इसका ऑर्डिनेंस का आर्टिकल है जो अलाउ करता है प्रेसिडेंट को कोई भी कानून बनाने के लिए।
Sir जिसके ऊपर सेंटर कोई भी लॉ बना सकती है।
बिल्कुल, any law on which parliament can make law. देखो गवर्नर की पावर होती है, जिन गवर्नर के पास भी ऑर्डिनेंस पावर है, पर गवर्नर उनके ऊपर बना पाएगा जिनके ऊपर आपकी स्टेट लेजिस्लेचर की पावर है। यहाँ पे प्रेसिडेंट कोई भी ऐसे कानून के ऊपर, मतलब कोई भी ऐसे सब्जेक्ट के ऊपर कानून बना पाएगा। हुआ क्या है, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में सेवन शेड्यूल है, सेवन शेड्यूल में आपके ये डिस्ट्रीब्यूट कर दिए गए हैं कि सेंटर की क्या जिम्मेदारियां होंगी, स्टेट की क्या जिम्मेदारियां होंगी और दोनों मिलके क्या कर सकते हैं। तो उसके अंदर जो सेंटर की जिम्मेदारियां हैं उसी के ऊपर प्रेसिडेंट, मतलब उसी के ऊपर पार्लियामेंट कानून बनाती है और उसी के ऊपर प्रेसिडेंट बना सकता है, ठीक है, किसी भी टाइम पे बना सकता है।
सर जब एक या दोनों ही हाउस सेशन में ना हो।
बिल्कुल, when either or both houses of parliament are not in session. कोई भी एक हाउस या दोनों हाउस जब सेशन में नहीं है तब ये कानून बनाया जा सकता है ऑर्डिनेंस के थ्रू। ठीक है, जैसे लास्ट ईयर आपके फार्म बिल भी सबसे पहले ऑर्डिनेंस के थ्रू बनाए गए थे, उसके बाद जाके उन्हें पार्लियामेंट में पास करवा दिया। ठीक है, तो यही तरीका होता है। ठीक है, अब ऑर्डिनेंस का भी आगे डिटेल में पढ़ेंगे। आगे बात करते हुए आपकी जो नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन है वो रिस्पॉन्सिबल है प्रोटेक्शन और प्रमोशन ऑफ ह्यूमन राइट्स के लिए, rights relating to life, liberty, equality and dignity. तो ऐसे जितने भी आपके राइट्स हैं इन्हें देने के लिए, ठीक है, ये जिम्मेदार है कि बेसिकली अगर सरकार कोई भी वायलेशन करती है, आपकी लाइफ को कोई खतरा है या कोई भी आपकी डिग्निटी को आपके अगेंस्ट डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है सोसाइटी में, तो आप नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन के पास जा सकते हो गवर्नमेंट के अगेंस्ट या किसी प्राइवेट बॉडी के अगेंस्ट भी, अगर वो आपके अगेंस्ट डिस्क्रिमिनेशन कर रहे हैं, और उनसे मदद मांग सकते हो। ठीक है, मेनली ये गवर्नमेंट के अगेंस्ट है क्योंकि प्राइवेट बॉडीज रेयरली काम करती हैं। अगर प्राइवेट बॉडीज के अगेंस्ट हमेशा कोर्ट में जाना पड़ता है, पर कंप्लेंट यहाँ पे भी कर सकते हैं। लेट्स सपोज कोई प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन किसी को बंदी बना के रख ले, तो वैसे तो छुड़वाने का काम इनका नहीं है, पर कंप्लेंट करना चाहो तो इनके पास भी कर लो। इनके पास कोई पावर नहीं है, ये मैं तुम्हें पहले बता दूं, नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन के पास कोई पावर नहीं है। ये सिर्फ एक इन्वेस्टिगेटिंग बॉडी है, ये सिर्फ इन्वेस्टिगेटिंग बॉडी है, ये सिर्फ इन्वेस्टिगेशन कैरी आउट करती है और कुछ नहीं। यानी कि कोई भी जो मामला आया है उसके ऊपर रिपोर्ट तैयार होगी, किसी को सजा देनी है, क्या सजा देनी है वो इसका काम नहीं है। उसके बाद क्या होता है, ये इन्वेस्टिगेशन के बाद अपनी जितनी भी फाइंडिंग्स हैं वो जिस भी स्टेट के अंदर हुआ है उसके हाई कोर्ट को या सुप्रीम कोर्ट को सबमिट करती है और फाइनली वही उसके अगेंस्ट फैसला लेते हैं। ठीक है, ये सिर्फ इन्वेस्टिगेशन कैरी आउट करती है ह्यूमन राइट्स वायलेशन के लिए। तो इसकी कॉम्पोजिशन क्या है, एक चेयरमैन होता है और फाइव मेंबर्स होते हैं। चेयरमैन इसका हमेशा या तो चीफ जस्टिस रिटायर्ड होगा या कोई भी सॉरी या कोई भी जज ऑफ द सुप्रीम कोर्ट हो सकता है। उसके बाद वन मेंबर जो जज ऑफ द सुप्रीम कोर्ट हो और वन मेंबर जो chief justice of the high court हो। उसके बाद थ्री मेंबर्स और भी होंगे, उनमें से कम से कम एक वुमेन उन्हें होनी चाहिए, ठीक है, जिन्हें इस फील्ड यानी कि ह्यूमन राइट्स के फील्ड की नॉलेज हो। इसके अलावा आपके ex officio members, ex officio का क्या मतलब होता है?
सर ऑटोमेटिकली बन जाएंगे।
ऑटोमेटिकली, यानी कि जो ये वाला ऑफिस होल्ड कर रहे हैं वो ऑटोमेटिकली इसके मेंबर बन जाएंगे। ऐसे कौन से ऑफिसेज हैं? जैसे आपके जो जितनी भी नेशनल कमीशन है, जैसे national commission of scheduled caste के जो चेयरपर्सन है, उसके बाद national commission of scheduled tribe के, नेशनल कमीशन वुमेन की, माइनॉरिटीज की, बैकवर्ड क्लासेस की, चिल्ड्रन की, डिसेबिलिटीज की, ये सारे के सारे एक्स ऑफिशियो मेंबर्स, यानी कि ये अपने आप कोई भी जो इनकी चेयरपर्सन की कुर्सी पे बैठेगा वो अपने आप नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन का मेंबर बन जाता है। क्लियर है? कोई भी डाउट इसमें?
No sir.
ठीक है, तो ये आपके मेंबर्स। अब आपको लास्ट क्वेश्चन जो कभी भी आ सकता है वो ये आ सकता है कि नेशनल ह्यूमन राइट्स के मेंबर्स को सबसे पहले अपॉइंट कौन करता है? वो प्रेसिडेंट करता है। और दूसरा क्वेश्चन हमेशा आ सकता है कि वो किन की रिकमेंडेशन हो पे करता है, उसके मतलब उस कमेटी का मेंबर कौन कौन है। तो आपको ये सारे मेंबर्स याद रखने पड़ेंगे, ये पेपर में डायरेक्ट क्वेश्चन आ सकता होता है। तो जैसे प्राइम मिनिस्टर, उसके बाद home minister, leader of opposition in Lok Sabha, leader of opposition Rajya Sabha, फिर लोक स्पीकर ऑफ लोकसभा, फिर डेप्यूटी चेयरमैन ऑफ राज्यसभा। ये डेप्यूटी चेयरमैन क्यों लिखा है यहाँ पे?
Sir chairman ex officio chairman होता है ना, तो उस- वो मेंबर तो होता नहीं राज्यसभा का, इसीलिए डिप्टी चेयरमैन।
बिल्कुल, क्योंकि जो चेयरमैन ऑफ राज्यसभा होता है वो हमारा वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया होता है, वो राज्यसभा का हिस्सा नहीं है। तो एक्चुअली राज्यसभा की जो आवाज है वो नहीं पहुंची, क्योंकि वो तो एग्जीक्यूटिव है, वाइस प्रेसिडेंट तो एग्जीक्यूटिव्स का हिस्सा है ना, तो प्रेसिडेंट अपॉइंट कर रहा है बस। पर जो कमेटी के सारे लोग हैं ये एक तरह से पार्लियामेंट के मेंबर्स हैं ये सारे के सारे, ठीक है। मतलब प्राइम मिनिस्टर भी आपका पार्लियामेंट का मेंबर होता है और ये सारे भी। अब नेक्स्ट आपका Current Affairs है कि आपके इथेनॉल से ऑक्सीजन, मेडिकल ग्रेड ऑक्सीजन बनाई गई है, ठीक है। ये आपके महाराष्ट्र की एक मिल ने बनाई है, शुगर मिल ने। तो उन्होंने जो आपके गन्ने से इथेनॉल निकलता है उसे यूज करके उन्होंने ऑक्सीजन बनाई है, ठीक है। तो उससे ये आता है Current Affairs में कि इथेनॉल होता क्या है। ग्रेन अल्कोहल भी कहते हैं, ड्रिंकिंग अल्कोहल का भी यही फॉर्मूला है। ये एक वॉलेटाइल है, फ्लेमेबल है, कलरलेस लिक्विड है, ठीक है, जिसका स्लाइटली ओडर, मतलब उसके अंदर कोई स्मेल होती है, ठीक है। वॉलेटाइल होता है, फ्लेमेबल है, आग पकड़ सकता है, कलरलेस है, ठीक है, कोई कलर नहीं होता इथेनॉल का, और पर एक ओडर जरूर होती है, ठीक है। तो ये जो चीज है ये क्यों इथेनॉल इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट है? इथेनॉल देखो, एक तो चलो आपका और पर्पसेस के लिए यूज होता है। आजकल आपका जो बायोफ्यूल्स है ना, बायोफ्यूल्स क्या होते हैं?
बायोफ्यूल का मतलब होता है ऐसी, ऐसा कोई भी फ्यूल जो किसी ऑर्गेनिक मटेरियल से, बायो मतलब बायोलॉजी, कोई भी ऑर्गेनिक मटेरियल यूज करके अगर आपका फ्यूल बनाया जाएगा उसे कहते हैं बायोफ्यूल। तो दुनिया में ना इस टाइम क्या हो रहा है, आपकी भी जैसे बायोफ्यूल पॉलिसी आपके पहले Current Affairs में आई थिंक जनवरी या फरवरी की मैगजीन में है, फरवरी की मैगजीन में मेरे ख्याल से बायोफ्यूल पॉलिसी पे क्वेश्चन आया हुआ था, क्योंकि ये बहुत ही हॉट टॉपिक है। बायोफ्यूल्स होते क्या है कि आपके जैसे पेट्रोल और डीजल, ये तो आपके फॉसिल फ्यूल्स के जहाँ रिमेन्स मिलते हैं और उनसे जहाँ से मिलते हैं वहां से पाए जाते हैं। अब लॉन्ग टर्म में क्या किया जा रहा है, देखो एक तो हमारे इंपोर्ट का बिल बहुत बढ़ता है क्योंकि हमें पेट्रोल डीजल ये सब मतलब क्रूड ऑयल बाहर से मंगवाना पड़ता है, ठीक है। उसके बाद चलो रिफाइन हम करते हैं, पर ये चीज़ें बाहर से एक बार मंगवानी पड़ती हैं, तो ये अपने आप में एक प्रॉब्लम बन जाती है, महंगी पड़ती है ना। पर दूसरी साइड पे अगर हम यही चीज़ देखें कि बायोफ्यूल्स जो हैं हमारे इंडिया के अंदर, जैसे ना शुगर केन की प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा है, तो हम इससे हमेशा मोलेसेस बना सकते हैं और उससे हम फ्यूल बना सकते हैं। तो आपकी सरकार ना लॉन्ग टर्म में क्या कोशिश कर रही है कि पंद्रह परसेंट से के करीब आपका पेट्रोल और डीजल में ये मिक्स किया जाए, ठीक है। तो आपके आ, ये मिक्स किया जाए ताकि हमारा लॉन्ग टर्म में धीरे धीरे इसे ऐड करेंगे तो हमारे पेट्रोल डीजल मतलब धीरे धीरे हम फिर ये गिनती बढ़ाते जाएंगे, ठीक है। ये इस साल का टारगेट है पंद्रह परसेंट। तो इसके लिए एक पूरी टेक्नोलॉजी यूज होती है कि कैसे इसे डीकम्पोज किया जाए, डीकम्पोज से कैसे इसे फ्यूल किया जाए। पर ये जितनी एडवांस होती जाएगी हमारी जो रिजर्व्स है ना, क्रूड ऑयल के जो रिजर्व्स है उनके ऊपर डिपेंडेंस खत्म होती जाएगी। तो अगर हम कभी मतलब पूरी तरह रिन्यूएबल पे नहीं भी शिफ्ट कर पाते तो हमारे पास एक ऑल्टरनेटिव सोर्स है अपने एग्रीकल्चर फार्मर्स की इनकम बढ़ाने का, कि हम उन्हें इस फ्यूल की तरफ ले जाएंगे। और एनर्जी एक ऐसा सेक्टर है जहाँ पे हमेशा कमाई सबसे ज्यादा होती है, ठीक है। तो किसानों की इनकम ऐसे ही बढ़ाई जा सकती है। नेक्स्ट और लास्ट Current Affairs है आपका कोवैक्स फैसिलिटी अलायंस, या जिसे कोवैक्स इनिशिएटिव भी कहते हैं। Current Affairs आया था बेसिकली पंजाब और हरियाणा दोनों कोशिश कर रहे हैं कि गवर्नमेंट को पुश करें, मतलब ऑब्वियसली ऑलरेडी वो जॉइंड है, पर मतलब government of India already joined है, पर क्योंकि हमारी गवर्नमेंट ने स्टेट्स को परमिशन दे दी है कि स्टेट्स खुद प्रोक्योर कर सकें वैक्सीन दुनिया में कहीं से भी, तो आपके पंजाब और हरियाणा दोनों ने भी इसे ज्वाइन करने का फैसला कर लिया एज अ सेपरेट एंटिटी। इसके अंदर होगा क्या, कोवैक्स का मतलब है कोविड नाइनटीन वैक्सीन ग्लोबल एक्सेस, ठीक है, ये शॉर्ट में कोवैक्स। इसके थ्रू दुनिया में एक इक्विटेबल एक्सेस देने की कोशिश की जा रही है वैक्सीन्स की। तो है क्या, देखो जो आपकी डेवलप्ड कंट्रीज हैं, एक तो डेवलप्ड कंट्रीज ने जल्द से जल्द वैक्सीन्स बना ली थी और उनकी वैक्सीन, चलो उन्होंने बेटर तरीके से प्रोडक्शन भी शुरू कर ली, मतलब वैक्सीन तो ऑलमोस्ट सेम है, प्रोडक्शन भी जल्दी शुरू कर ली, बना भी जल्दी ली, और अमेरिका जैसे देश तो अपनी पॉपुलेशन को सत्तर परसेंट वैक्सीन कर भी चुके हैं। पर सारी दुनिया में ना वैक्सीन बराबर नहीं बट रही हैं। डेवलप्ड कंट्रीज में आपकी वैक्सीन बहुत जल्दी लोगों को मिल रही है, पर वहीं पे आप अफ्रीका जैसे कॉन्टिनेंट्स या साउथ अमेरिका जैसे कॉन्टिनेंट्स लगाओगे, इन्हें तो मिल ही नहीं रही। उसके बाद साउथ ईस्ट एशिया लगाओगे, पाकिस्तान, नेपाल, बांग्लादेश, श्रीलंका, इंडिया में भी कमी है, पर इंडिया को बस ये बेनिफिट रहता है कि इंडिया बहुत बड़ा प्रोड्यूसर है वैक्सीन्स का। नहीं तो अगर हम प्रोड्यूसर ना होते, हमें भी अभी तक वैक्सीन्स ना मिली होती, तो जो वो इसी कारण मिल रही हैं। तो ये जो सारी दुनिया में वैक्सीन्स इक्विटेबली सबको मिले, उसके लिए ये अलायंस बनाई गई थी दुनिया। इसे बनाने वाले एक ऑर्गेनाइजेशन है सबसे पहले Gavi, global alliance for vaccine immunization, उसे गवी कहते हैं। उसके बाद एक सेपी है, coalition for epidemic preparedness innovation, और एक आपका डब्ल्यू एच ओ। ये तीन ऑर्गेनाइजेशंस ने मिलकर ये इनिशिएटिव बनाया था और यही इसे चला रहे हैं, जिसके अंडर ये दुनिया भर में वैक्सीन्स इक्विटेबली, यानी कि जो आपकी डेवलपिंग कंट्रीज हैं और जो लो इनकम कंट्रीज हैं, उन्हें वैक्सीन मिल सके, वैक्सीन्स मिल सके, टेस्ट किट्स मिल सके, थेरेपीज मिल सके, यानी कि सारे मेडिकल रिसोर्सेज मिल सके, ताकि वो भी कोविड नाइनटीन से अपनी पॉपुलेशन को बचा सकें। तो ये पूरी अलायंस है। इंडिया इसका डोनर भी है, यानी कि हम इसके अंदर वैक्सीन डोनेट भी करेंगे, पर हम इसके रिसीवर भी हैं, तो हम इसके दोनों साइड पे पड़ते हैं, यानी कि हम इसे रिसीव भी करेंगे और हम इसमें डोनेट भी करेंगे। तो इंडिया एज अ होल दोनों साइड पे पड़ता है, ठीक है। अगर आपको कभी ये क्वेश्चन आ जाए कि इंडिया के साइड पे पड़ता है, इंडिया का स्टेटस दोनों है। कई कंट्रीज अब डोनर है, कई कंट्रीज रिसीवर्स हैं, इंडिया दोनों है। इसमें कोई भी डाउट हो तो ये थे आपके आज के Current Affairs.